यहाँ पर फर्स्ट फीचर की बात की जाए तो यहाँ पर चलते हैं Always On Display के ऊपर।
मजा आया।
आपकी गेम को स्मूथ कर देती है, आपका एक्सपीरियंस स्मूथ करती है। यहाँ पर ऊपर एफपीएस शो करती है कि लाइव एफपीएस कितने। अस्सलाम वालेकुम guys, what's up and welcome back to another video. और ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो सकती है क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 tips and trick of Redmi Note 10। इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि आपको पहले नहीं पता होंगी, मे बी कुछ ऐसी चीजें भी यहाँ पर हो जो कि आप लोगों को पता हो, लेकिन वीडियो कंप्लीट देखिएगा क्योंकि 10 जो tips and tricks मैं आपको बताने वाला हूँ वो मेरे मुताबिक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप उन्हें यूज करोगे तो आप इस मोबाइल फोन का अच्छे से इस्तेमाल कर पाओगे। काफी अच्छी चीजें हैं जो इस मोबाइल फोन को और ज्यादा प्रीमियम फील प्रोवाइड करती हैं और अच्छी लुक प्रोवाइड करती हैं, तो वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है आप लोगों के लिए। अगर आप लेने की सोच रहे हैं Redmi Note 10 या इवन Note 10 S या Note 10 Pro, Note 10 series लेने की सोच रहे हैं ना, तो then ये वाली वीडियो आप लाजमी देखिएगा, आपके सारे यहाँ पर tips and tricks वाले डाउट क्लियर हो जाएंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए आके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, यहाँ पर बेल नोटिफिकेशन को लाजमी प्रेस करना, नहीं तो आपको पता भी नहीं लगेगा कि मैंने कोई वीडियो अपलोड की भी है कि नहीं। सो अभी ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चल के प्रैक्टिकली परफॉर्म करते हैं Redmi Note 10 की tips and trick. So guys, वैसे तो इस डिवाइस में मुझे काफी ज्यादा फीचर देखने को मिले हैं Redmi Note 10 की यहाँ पर बात की जा रही है, लेकिन यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ जो कि मुझे हाईलाइटिंग फीचर लगे हैं। मे भी इसका पार्ट 2 भी बनाना पड़ जाए। अगर इस वीडियो पर अच्छा रिस्पॉन्स आया तो I will definitely make part 2। यहाँ पर फर्स्ट फीचर की बात की जाए तो यहाँ पर चलते हैं Always On Display के ऊपर। ये वाला फीचर सिंपली टर्न ऑफ होगा, आपने सिंपली से टर्न ऑन कर लेना है। जैसे ही आप टर्न ऑन करेंगे तो यहाँ पर काफी ज्यादा आपको यहाँ पर थीम देखने को मिल जाएंगी, सिग्नेचर देखने को मिल जाएंगे, एनालॉग आप लगा सकते हैं यहाँ पर अपनी मर्जी का, काफी प्यारे प्यारे एनालॉग हैं, मतलब वॉचेस। उसके अलावा यहाँ पर और भी काफी ज्यादा फीचर्स हैं, आप बैकग्राउंड सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप डिजिटल कोई भी वॉच लगा सकते हैं। मैं बेसिकली कोई भी एक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेता हूँ। Let's suppose मैं ये वाला बैकग्राउंड सेलेक्ट करता हूँ और इसे अप्लाई कर देता हूँ। आपने यहाँ पर सब कुछ एक्सेस देनी है। जैसे ही ऑफ हो जाएगा, अब देखिए आपकी डिवाइस ऑफ होगी, लेकिन साथ ही यहाँ पर इसका Always On Display वाला यहाँ पर फीचर आ जाएगा। तो ये काफी कूल फीचर है। यहाँ पर और भी इसे कस्टमाइज करना चाहें तो कस्टमाइज भी आप इसे कर सकते हैं। कस्टमाइज करना भी बहुत ज़्यादा सिंपल है। आप यहाँ पर अपने सिग्नेचर लगा सकते हैं, इवन कि आप अपना नाम वगैरह लगाना चाहें लगा सकते हैं। आप कोई भी कस्टम इमेज लगा सकते हैं, अपनी इमेज लगाना चाहें वो भी यहाँ पर आप लगा सकते हैं। तो ये वाला फीचर मुझे लिटरली काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, तो मैंने सोचा कि फर्स्ट में ही इसको बता दें। आगे भी इस तरह के बहुत सारे फीचर आने वाले हैं, तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को शेयर कर सकते हो वो भी कर दीजिएगा। वेल यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट फीचर भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग मुझे लगा है। यहाँ पर लॉन्च कैमरा का यह फीचर है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए जैसे ही लॉन्च कैमरा का फीचर मैंने ऑन किया है, यहाँ पर जैसे ही मेरी डिवाइस ऑफ होगी मैं डबल प्रेस करूंगा वॉल्यूम डाउन बटन पर, तो यहाँ पर let's suppose ये मेरी डिवाइस ऑफ है, डबल प्रेस किया और यहाँ पर इसका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। यस, यहाँ पर कैमरा ऑटोमेटिक स्टार्ट हो गया। तो ये फीचर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इमरजेंसी में कोई भी पिक्चर या वीडियो लेनी पड़ जाए तो आपको ना ही स्क्रीन ओपन करनी पड़ेगी, ना ही आपको अपनी फिंगरप्रिंट लगाना पड़ेगा, ना ही कैमरा में जाकर उसे ओपन करना पड़ेगा। सिंपली यहाँ पर आपने डबल टैप करना है और आपका मोबाइल फोन हो जाएगा, कैमरा ऑन हो जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो वो है when notification come screen. यहाँ पर देखिए आ, कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो आप क्या चाहते हैं कि आपका मोबाइल फ़ोन की यहाँ पर साइड पर जो यहाँ पर आता है, let's suppose आप ये वाली एनिमेशन लगा सकते हैं, कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपकी डिवाइस के साइड पर इस तरह की एनिमेशन बाहर आएगी और then नीचे हो जाएगी। इस तरह आप काफ़ी ज़्यादा इसको कर सकते हैं, कस्टमाइज भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर ये वाला फीचर भी लगा सकते हैं। ये तब है जब आपको कोई भी नोटिफिकेशन आता है किसी किस्म का भी तो ये वाला होगा। आप इसे कस्टमाइज करके और भी कुछ लगा सकते हैं, आप इसको स्ट्रेट भी कर सकते हैं और आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं। उस तरफ यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो कैमरा डिपार्टमेंट में कुछ यहाँ पर tips and tricks हैं। यहाँ पर बहुत सारे दोस्त मुझे पूछते थे यार यहाँ पर 48 मेगापिक्सल का डेडिकेटेड मोड कैसे ऑन करते हैं। I know कि काफी ज्यादा को पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता भाई सिंपली यहाँ पर अपने कैमरा में आना है, मोड पर जाना है और ये 48 मेगापिक्सल का डेडिकेटेड मोड ऑन हो जाता है। जैसे ही ऑन होगा ऊपर लिखा आएगा 48 मेगापिक्सल का डेडिकेटेड मोड ऑन हो गया है। और यहाँ पर गूगल का जो कैमरा है, गूगल असिस्टेंट वाला, वो ये है। यस, यहाँ पर ये साइड पर दिया गया है गूगल लेंस जिसे कहा जाता है। ये बेसिकली इसका फायदा क्या होता है, let's suppose मैं कैमरा की पिक्चर क्लिक करूंगा तो ये गूगल में से डिटेल निकाल कर ऑटोमेटिकली मुझे उसकी दे देगा। सो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर है। Let's suppose मैं आपको चेकआउट भी करवा देता हूँ। uh, मैं एक कैमरा की पिक्चर लेता हूँ और यहाँ पर ऑटोमेटिकली ये डिटेक्ट करेगा यार ये चीज़ क्या है। यस, ये देखिए जैसे ही मैंने कैमरे की पिक्चर ली इसने मुझे सारी पिक्चरें कैमरा की दिखा दी रिलेटेड इसके जो भी आता है। तो ये फीचर काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर आपको कोई चीज़ की समझ ना आ रही हो, किसी और लैंग्वेज में हो, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है। उसके अलावा यहाँ पर प्रो मोड को ऑन करते आप अपने मुताबिक यहाँ पर उसको आईएसओ को कर सकते हैं, यहाँ पर वाइट बैलेंस कर सकते हैं, यहाँ पर सब कुछ कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो ये फीचर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा यहाँ पर कैमरा में काफ़ी ज़्यादा दोस्त पूछ रहे थे कि फोर के वीडियोज़ कैसे ऑन करते हैं। तो फोर के वीडियो ऑन करना बहुत सिंपल है। थ्री टैप पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर फोर के थर्टी एफ पी एस और ten eighty into sixty F P S. तो ये कैमरा फीचर में मुझे कुछ चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी हैं, काफ़ी ज़्यादा लोगों को इसका भी नहीं था पता, तो मैंने सोचा इसका भी बता दूँ। उस तरह यहाँ पर बात कीजिए नेक्स्ट फीचर की, वो भी काफ़ी ज़्यादा क्रेजी है। यहाँ पर अपने सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाते ही अपने होम स्क्रीन पर जाएंगे, यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे, होम स्क्रीन आ जाएगी। जैसे ही आप जाएंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको डिफॉल्ट लॉन्चर होगा अपने मोबाइल फोन में, लेकिन आप इसको लाइट मोड पर लेकर भी जा सकते हैं और आपका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फायदा भी होने वाला है। इसके अलावा नेक्स्ट बात की जाए वो भी काफ़ी ज़्यादा क्रेजी है। अगर आप आपके मोबाइल फ़ोन में ये वाली कीज़ हटाना चाहते हैं तो आपने सिंपली क्या करना है, आपने आना है यहाँ पर होम स्क्रीन में। भाई होम स्क्रीन कहाँ गई, होम स्क्रीन में आपने आना है और यहाँ पर आपने सिंपली सिस्टम नेविगेशन में जाना है और यहाँ पर आप जेस्चर पर क्लिक कर सकते हैं। ये बेसिकली आईफोन वाला सीन हो जाएगा, मैं आपको करके भी दिखाता हूँ। Let's suppose मैंने ये जेस्चर मोड ऑन कर दिया तो ये नीचे वाली सारी कीज़ रिमूव हो जाएंगी और यहाँ पर आईफोन वाला हो जाएगा, यहाँ स्लाइड शो किया और हो गया। और आप इसको भाई चलाना भी थोड़ा सा ना डिफिकल्ट होता है, तो ये आप कर लीजिएगा खुद ही, मैं इसे यूज़ करूँगा, हमें साइड में लगानी है। तो यहाँ पर आपने सिंपली इसे रिमूव भी कर सकते हैं। सिस्टम नेविगेशन की अगर बात की जाए, यहाँ पर आप बटन में दोबारा आके आप बटन इन भी कर सकते हैं। अगर आप आईफोन यूज़र हैं और आपने कोई एंड्रॉयड रखा होता है डेफिनेटली ये वाला ऑप्शन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो सकता है। उसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो वो भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और एक कॉमन फीचर है, लेकिन काफ़ी लोगों को उसका भी नहीं पता होता। वेल उसका मैं फ़ायदा बता दूँ। देखिए इस डिवाइस में आपको एमोलेड डिस्प्ले प्रोवाइड की गई है। आप चाहते हैं कि आप आपकी बैटरी सेव करें, एक ऐसी सिचुएशन में यहाँ पर आप बैटरी कम यूज़ करना चाह रहे हैं लेकिन मोबाइल यूज़ भी करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर आपको एक फीचर प्रोवाइड किया गया है डार्क मोड का। यहाँ पर डार्क मोड का फीचर प्रोवाइड किया गया है। सिंपली आप इसे टर्न ऑन करेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन की थीम डार्क हो जाएगी। आप थीम को भी डार्क कर सकते हैं और वैसे भी डार्क मोड डार्क कर सकते हैं। बेसिकली इसका फ़ायदा होगा कि आपकी बैटरी कंपैरेटिवली कम कंज्यूम होगी। ये नहीं कह रहा बहुत कम कंज्यूम होगी, लेकिन हाँ कंपैरेटिवली बहुत कम कंज्यूम होगी। उसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो वो भी काफ़ी ज़्यादा क्रेजी है यहाँ पर redmi note 10 का। यहाँ पर आप अपने मोबाइल फोन की डिस्प्ले को मिरर करना चाहते हैं किसी भी एलईडी वगैरह पर जिसमें इंटरनेट कनेक्शन हो, तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। यहाँ पर सिंपली आपने इधर आना है और यहाँ पर कास्ट का ऑप्शन है। यहाँ पर कास्ट के ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर आप एग्री एग्री करके यहाँ पर ऑटोमेटिकली कनेक्ट कर सकते हैं। मैंने टेस्ट किया, बहुत ही स्मूथ वर्क करती है। आप किसी भी यहाँ पर स्मार्ट एलईडी के साथ यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो वो भी काफी ज्यादा कॉमन फीचर है, लेकिन काफी ज्यादा लोगों को उसका भी नहीं पता था। यहाँ पर बात कर रहा हूँ स्क्रीनशॉट की। यहाँ पर बेसिकली हम स्क्रीनशॉट लेते हैं यहाँ पर वॉल्यूम डाउन की प्लस यहाँ पर होम की, लेकिन यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा सिंपल और तरीका भी है। यहाँ पर आप सिंपली और तरीके से भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Let's suppose आप तीन फिंगर को तीन फिंगर को अपने ऐसे नीचे करना है तो आपका स्क्रीनशॉट हो जाएगा। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर है MIUI में, तो इसे भी आप लाजमी टेस्ट आउट कीजिएगा। यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की बात की जाए तो वो भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर आप गेमर है तो डेफिनेटली आप इसे ज़रूर पसंद करेंगे। यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर बात कर रहा हूँ स्पेशल फीचर की। जैसे आप होम में आएंगे, यहाँ पर सेटिंग में अपने जाना है और यहाँ पर नीचे स्वाइप करेंगे तो आपको स्पेशल फीचर प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पर स्पेशल फीचर में जाएंगे तो first of all game turbo है। यह गेम टर्बो क्या है बेसिकली ये आपकी गेम को स्मूथ कर देती है, आपका एक्सपीरियंस स्मूथ करती है। यहाँ पर ऊपर एफपीएस शो करती है कि लाइव एफपीएस कितने चाह रहे हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। उसके अलावा ये बाकी जो जितने भी आपके सीपीयू जीपीयू वर्क कर रहा होता है उसको साथ हटा के गेम के ऊपर लगाती है और गेम की परफॉर्मेंस को ये इन्हेंस कर देती है। तो ये फीचर मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ पर मैंने पबजी टेस्ट किया था, उसमें भी मैंने ये यूज़ किया था। ऊपर आपको एफपीएस दिखाएगा कितना है, आपकी बैटरी कितनी रह गई है, वो कॉल आ रही है, नोटिफिकेशन आ रहे हैं, उसको एक्सेस नहीं देगा। तो ये फीचर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आप पबजी खेलते हैं या और भी कोई गेम खेलते हैं, आप उस गेम को इसके अंदर लेकर आ सकते हैं फीचर के और डेफिनेटली इसे यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर बात की जाए वीडियो टूल बार का भी यहाँ पर ऑप्शन है, आप यहाँ पर इसको कर सकते हैं सेटअप। उसके अलावा और भी यहाँ पर फीचर प्रोवाइड किए गए हैं। फ्लोटिंग विंडो का फीचर मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया। सो सर यहाँ पर बात करें नेक्स्ट फीचर की तो वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। अब अगर आप एट अ टाइम दो एप्लीकेशन को यूज़ करना चाहते हैं, रन करना चाहते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा सिंपल है। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर let's suppose split screen आप कैसे कर सकते हैं। Let's suppose मैंने एक एप्लीकेशन ओपन की, साथ ही मैंने दूसरी एप्लीकेशन ओपन कर दी। अब इसको स्प्लिट करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। यहाँ पर स्प्लिट करने के लिए आपको ये बटन प्रेस करना होगा, इसको आपने प्रेस करके रखना है और यहाँ पर एक फीचर आएगा Split Screen का, तो यहाँ पर आप Split Screen कर सकते हैं। आप ऊपर वाली एप्लीकेशन को भी चला सकते हैं, आप नीचे वाली एप्लीकेशन को भी चला सकते हैं। तो ये फीचर मुझे काफ़ी पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। इसको आप इस तरह एग्जिट भी कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट फीचर की बात की है तो वो भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर आप अपने मोबाइल फोन की रैम कंजप्शन को लाइव देखना चाहते हैं, सिंपली अपने होम स्क्रीन पर आना है। यहाँ पर होम स्क्रीन पर जाएंगे, नीचे स्क्रॉल करना है, शो मेमोरी स्टेटस पर आएंगे। तो जैसे ही आप शो मेमोरी स्टेटस पर आएंगे तो ये आपको साथ साथ दिखाता जाएगा कि आपके मोबाइल फोन में चार जी बी रैम है और one point five nine G B यहाँ पर रिमेनिंग कितनी रह गई है, आपकी यूज़ कितनी हो रही है। तो ये भी फीचर मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। आप लाइव एक्सेस के तौर पर देख सकते हैं कि आपके मोबाइल फोन में कितने जी बी रैम रिमेनिंग है, कितने जी बी यूज़ हो रही है। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे फीचर हैं यहाँ पर redmi note 10 में, लेकिन इस वीडियो पर अगर अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो I will definitely make part 2। अगर आपको चाहिए होगा मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा। चैनल पर नए आएगा चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मैं कोशिश करता हूँ इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहें टाइम पे टाइम पे। सो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।